वक्त सिखा देता है इंसान को फलसफा जिंदगी का, फिर तो नसीब क्या, लकीर क्या और तकदीर क्या। खुद को समय जरूर दें, आपकी पहली जरूरत खुद आप है। समय के पास में इतना समय नहीं कि आपको दोबारा समय दे सके। नमस्कार, मैं हूं kamal shrimali, आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में। और Brahaspati के पुनः एक बार 136 दिन के लिए मकर राशि में प्रवेश के इस विशेष एपिसोड में। अब मैं असली पिक्चर बताने वाला हूं। एक बार ट्रेलर आप 29 मार्च से लगा करके 30 जून तक देख चुके हैं, यानी कि Brahaspati फिर से एक बार अपनी नीच राशि में प्रवेश कर शनि से युति बनाएंगे, एक बार फिर से राहु की दृष्टि में आ जाएंगे। वैदिक ज्योतिष में Brahaspati अर्थात गुरु को काल पुरुष के ज्ञान का प्रतीक माना गया है। 20 November 2020 को Brahaspati राशि परिवर्तन कर एक बार फिर से मकर राशि में प्रवेश कर जाएंगे। मकर राशि पृथ्वी तत्व की मूलभूत नकारात्मक राशि है और इसके स्वामी शनि है। कैसी विचित्र स्थिति है कि शुक्र दैत्य गुरु है और Brahaspati देवगुरु है। इनमें शुक्र संपत्ति का, भोग का व Brahaspati धन प्राप्ति का कारक है, लेकिन दोनों परस्पर शत्रु हैं। दोनों की शुभ स्थिति हो तभी व्यक्ति पैसा कमा करके उसका यूज कर सकता है, आनंद उठा सकता है। जन्म कुंडली में Brahaspati और शुक्र दिन के स्वामी सूर्य या रात के स्वामी चंद्रमा के साथ में अच्छा संबंध करते हों, इनके साथ हो तो व्यक्ति जीवन में मन चाह पैसा इकट्ठा कर सकता है। इसी कारण से शुक्र चंद्र लॉटरी योग और Brahaspati चंद्र गज केसरी योग बनाते। 17 जनवरी से 13 फरवरी 2021 तक Brahaspati अस्त रहेंगे। Brahaspati अस्त होने पर अशुभ परिणाम देते हैं। Brahaspati जब गोचर में अस्त होते हैं तब मुहूर्त नहीं निकाले जाते। जन्म कुंडली में Brahaspati अस्त होने से शरीर में फैट या चर्बी संबंधी प्रॉब्लम्स आती है, विकृतियां आती है और आमतौर से पेट और लीवर इफेक्टेड होते हैं। अस्त Brahaspati तो विवाह में भी शुभ नहीं माने जाते। कन्याओं की कुंडली में Brahaspati को विवाह का कारक माना जाता है और इनका अस्त होना अच्छा नहीं माना जाता। मंगल और Brahaspati का जन्म कुंडली में परस्पर संबंध भी शुभ नहीं माना जाता। Brahaspati देव की संतान प्राप्ति, संतान सुख, विद्या प्राप्ति, राजनीतिक वर्चस्व में महत्वपूर्ण भूमिका है। मेष, कर्क, सिंह, वृश्चिक और मीन लग्न वाले लोगों के लिए Brahaspati विशेष योग कारक होता है। अब मैं आपको बताता हूं इससे पहले Brahaspati और शनि की युति कब हुई थी।
1961 में Brahaspati और शनि दोनों धनु राशि में थे और राहु सिंह राशि में बैठ करके अपनी पांचवी दृष्टि से Brahaspati और शनि पर दृष्टिपात कर रहे थे। वैदिक ज्योतिष में Brahaspati को एक शुभ ग्रह माना जाता है, वहीं शनि को न्याय का कारक लेकिन एक क्रूर ग्रह माना गया। ऐसे ही इन दोनों की युति को लेकर के कई तरह की संभावनाएं बनती है। इन दिनों दोनों की युति को एक बार फिर से कोरोना वायरस की सेकेंड वेव से भी जोड़कर देखा जा सकता है। Brahaspati और शनि दोनों को ज्योतिष में विशाल ग्रह माना गया है। मकर राशि में Brahaspati और शनि की युति अपने आप में एक महासंयोग का निर्माण करती है। Brahaspati का संबंध राहु केतु के साथ में होने से यह संबंध शुभ नहीं होता, क्योंकि Brahaspati एक सात्विक, शुद्ध और देवीय शक्ति से संपन्न ग्रह है। तो राहु केतु तामसिक प्रवृत्ति के राक्षसी ग्रह है। जब Brahaspati की युति या दृष्टि संबंध राहु या केतु से बनता है तब चांडाल योग का निर्माण होता है। इसी तरह चांडाल योग पर शनि मंगल जैसे पापी और क्रूर ग्रहों का प्रभाव इस योग को ज्यादा दूषित कर देता है, जिस कारण बुरे प्रभावों में वृद्धि हो जाती है। 20 November 2020 को Brahaspati एक बार फिर से उत्तराषाढ़ा नक्षत्र के द्वितीय चरण में प्रवेश करेंगे, अर्थात मकर राशि में आ जाएंगे। उत्तराषाढ़ा नक्षत्र का स्वामी सूर्य है, इस नक्षत्र के द्वितीय चरण का स्वामी शनि है। 17 जनवरी 2021 को Brahaspati देव अस्त हो जाएंगे। Brahaspati गोचर में अस्त होते हैं तब अशुभ परिणाम देते हैं। अस्त Brahaspati के समय तो मुहूर्त भी नहीं निकाले जाते। 13 फरवरी 2021 को Brahaspati देव फिर से उदय हो जाएंगे और 6 अप्रैल 2021 तक Brahaspati देव इस राशि में ही, मकर राशि में ही सभी राशियों पर प्रभाव डालते रहेंगे। आइए इस राशिफल के माध्यम से डालते हैं उन प्रभावों पर एक नजर। आप मीन राशि के लोगों के लिए Brahaspati आपकी राशि से इलेवेंथ हाउस में सबसे शानदार पोजीशन पर आएगा और आपको बहुत ही ज्यादा सुख मिलेगा, शुभ फल मिलेंगे। लेकिन इसके अलावा Brahaspati जिस जिस भाव को देखते हैं उसका भी तो इंपैक्ट पड़ता है, क्योंकि Brahaspati की दृष्टियों का कमाल ज्यादा है। Brahaspati जिस भाव पर दृष्टि डालते हैं वहां पर शुभ फल देते हैं, नेगेटिविटी को कंट्रोल कर लेते हैं। और ऐसी स्थिति में क्योंकि Brahaspati को दो विशेष दृष्टियां प्राप्त है, जहां पर Brahaspati स्थित है वहां से पांचवें भाव को और साथ ही नौवें भाव को विशेष दृष्टिपात करता है, दृष्टि डालता है, और अपने से सातवें भाव पर तो हर कोई ग्रह दृष्टिपात करते ही हैं। ऐसी स्थिति में Brahaspati की पांचवी, सातवीं और नौवीं दृष्टि का क्या फल मिलने वाला है यह भी मैं आपको इसी एपिसोड में बतला रहा हूं। और इतना डिटेल में राशिफल मैंने पहली बार दिया है और आपने शायद पहली बार ही सुना होगा या सुनेंगे।
आपकी राशि से इलेवेंथ हाउस में लाभ भाव में नीचस्थ Brahaspati का प्रवेश बहुत ज्यादा लाभदायक रहेगा। Brahaspati के इस परिवर्तन से पराक्रम भाव थर्ड हाउस, शिक्षा और संतान भाव फिफ्थ हाउस और गृह सुख सेवंथ हाउस पर Brahaspati की शुभ दृष्टि पड़ेगी। इस राशि परिवर्तन से धन और मान सम्मान में इंप्रूवमेंट आएगा, वृद्धि होगी। लगभग सभी कामों में सफलता मिलेगी और सभी का सहयोग मिलेगा। बेस्ट फैसिलिटीज मिलेगी। भोग विलास, सुख सुविधा, वैभव विलास या एंटरटेनमेंट के सभी साधन उपलब्ध होंगे। संतान से, विशेषकर पुत्र संतान से सुख और साथ में सरकारी अधिकारियों से सहयोग मिलेगा। अगर मन में किसी कीमती वस्तु को पाने की चाहत है तो अब वह पूरी होने वाली है। जो प्रीवियस टाइम में आपने इन्वेस्टमेंट किया है उससे बहुत बड़ा फायदा होने वाला है। घर परिवार में सब सुखद रहने वाला है, सब तरफ पॉजिटिविटी आने वाली है। लेकिन Brahaspati के नीच राशि होने से समाज में मान सम्मान और इज्जत प्राप्ति में कुछ कमी दिखाई देगी, असंतुष्टि प्राप्त होगी। अर्थात आप दान धर्म बहुत करेंगे, सोशल बहुत हो जाएंगे, आप हर जगह पर इन्वॉल्व हो जाएंगे, लेकिन जो आपको रेपुटेशन चाहिए, जो स्टेटस में इंप्रूवमेंट चाहिए, वो नहीं मिल पाएगा। जो आपका कारोबार है उसमें भी बहुत सी परेशानी आएंगी, लेकिन अपनी मेहनत से सब कुछ ठीक ठाक कर लेंगे और प्रॉफिट निकाल ही लेंगे। आइए अब बात करते हैं Brahaspati की दृष्टियों की। सबसे पहले बात करते हैं Brahaspati के पंचम दृष्टि की। Brahaspati स्वयं राशि का अधिपति है और कर्मेश अर्थात टेंथ हाउस के लॉर्ड होकर के अपनी पांचवी दृष्टि से थर्ड हाउस को, पराक्रम स्थान को, शत्रु राशि को देखेंगे। अतः छोटे भाई बहनों से, फ्रेंड से, सर्कल से कुछ कमी के साथ में संबंधों का सुख मिलेगा, अर्थात आपको संतुष्टि, सेटिस्फैक्शन पूरा नहीं मिल पाएगा। लेकिन अपनी मेहनत और सूझबूझ से, मेंटल स्ट्रेंथ से आप सक्सेस प्राप्त कर ही लेंगे। अब बात करते हैं Brahaspati की सातवीं दृष्टि की। Brahaspati सातवीं दृष्टि से फिफ्थ हाउस को अर्थात शिक्षा और संतान भाव को अपनी उच्च राशि कर को देखेंगे, इसलिए शिक्षा में, बुद्धि बल में शानदार सक्सेस पाएंगे। संतान पक्ष में भी आपको पूर्ण सुख मिलेगा और संतान का सहयोग भी मिलेगा। यदि संतान बड़ी है तो संतान आपके साथ कंधे से कंधा मिलाकर के काम करेगी और अब तो भाग्य का भी पूरा पूरा साथ मिलेगा। इस गोचर के चलते Brahaspati के इस राशि परिवर्तन से आप सफलता की नई सीढ़ियां चढ़ पाएंगे। नौकरी पेशा लोगों को प्रमोशन या इंक्रीमेंट और जो व्यापारी है उनको कारोबार में वृद्धि देखने को मिलेगी।
ऑफिस में, कैरियर में आप अपने सीनियर्स को बहुत इंप्रेस कर पाएंगे और कुछ साथियों को, कलीग्स को या विरोधियों को यह बात चुभेगी और वो आपके खिलाफ साजिश रच सकते हैं, इसलिए सावधान रहिएगा। आस्तीन के सांपों से बचने की कोशिश कीजिएगा। अब बात करते हैं Brahaspati की नवम दृष्टि की। नीचस्थ Brahaspati नवमी दृष्टि से सेवंथ हाउस पर दृष्टि डालेंगे। इससे दाम्पत्य सुख में, अपने कारोबार में, बिजनेस में, साझेदारी में बहुत शानदार सक्सेस प्राप्त करेंगे। जीवन साथी के साथ में आनंद भरे पल गुजार पाएंगे, क्वालिटी टाइम स्पेंड कर पाएंगे या उनके साथ में बार बार बाहर जाएंगे, घूमने फिरने जाएंगे। और यदि आप साथ में नहीं रहते हैं तो उनसे मिलने जाएंगे या उन्हें अपने पास में बुलाएंगे। लेकिन अपने फैसलों को जबरदस्ती थोपना नहीं है, अन्यथा एडजस्टमेंट का कॉम्बिनेशन बिगड़ सकता है। इसी समय काल में अविवाहितों का विवाह तय हो सकता है और विवाहितों को संतान या संतान की संतान प्राप्ति का अवसर आ सकता है। जो लोग प्रेम प्रसंग में व्यस्त हैं उन लोगों को जीवन जैसा चल रहा है वैसा ही चलते रहने दें। आइए अब बात करते हैं उपायों की। अगर आप Brahaspati के दुष्प्रभाव से पीड़ित हैं तो अब मैं जो आपको उपाय बताने जा रहा हूं वो आपको जरूर करने चाहिए यदि आप Brahaspati के दुष्प्रभावों से राहत चाहते हैं तो। ये आसान उपाय जो कि आप आसानी से घर बैठे कर सकते हैं। बहुत से उपाय हैं जो आपको मंत्र जाप करने होंगे या दान देना होगा, वो सब आराम से जान लीजिए, नोट कर लीजिए, ताकि आप 136 दिन तक ये उपाय कर सकें। सबसे पहले आपको दशावतार विष्णु कवच धारण करना चाहिए अथवा लक्ष्मी नारायण कवच धारण कर सकते हैं। ये Brahaspati से संबंधित ही कवच है। Brahaspati ग्रह के यंत्र की अंगूठी बना करके धारण कर सकते हैं कोई भी अंगुली में, या जो पेंडल पहनना चाहते हैं वो Brahaspati ग्रह के यंत्र के साथ में पुखराज या गोल्डन टोपाज जिसको सुनहला बोला जाता है वो जड़वा करके धारण कर सकते हैं। एक होता है प्रीसियस स्टोन और एक होता है सेमी प्रीसियस, एक होता है रत्न, एक होता है उपरत्न। जो आपकी पॉकेट अलाउ करती है, जो आपका सामर्थ्य है, उस ढंग से आप पहन सकते हैं। Brahaspati ग्रह का पिरामिड या नवग्रह पिरामिड अपने शयन कक्ष में रखें, जहां पर आप सोते हैं, साइड टेबल पर रखना है। इससे माइंड, बॉडी और सोल ये तीन चीज ट्यूनअप होगी। हर ग्रह जब भी चेंज होता है सबसे पहले आपकी बुद्धि पर असर करता है और बुद्धि के बाद में शरीर पर उसका असर होता है। यदि नवग्रह दोष निवारण ही होते रहेंगे तो आपके शरीर पर, आपके दिमाग पर उनका प्रभाव नहीं होगा। और पिरामिड का मतलब है पॉजिटिव एनर्जी लेकर के स्प्रेड करना और या फिर नेगेटिव चीजों को सोख लेना। तो ये पिरामिड आपको हर ग्रह के जो भी दूषित प्रभाव होंगे उनसे रक्षा भी करेगा और साथ साथ जो नेगेटिविटी है उसको सोख भी लेगा। इससे अच्छी क्या चीज चाहिए।
पारद विष्णु प्रतिमा घर की पूजा में स्थापित करके नित्य उस पर अभिषेक करें। अभिषेक करते समय ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का मनी मन उच्चारण करें। जो रत्न पहन सकते हैं वो पुखराज पहने, और जिनको पुखराज पहनने की सामर्थ्य नहीं है या बहुत ज़्यादा महंगा है, इस समय नहीं पहन सकते, तो एक बार गोल्डन टोपाज पहन करके ट्राई करें। यदि उसका प्रभाव आपको अच्छा लगता है, सही लगता है, उसके पहनने से आपको राहत मिलती है, तो फिर पुखराज पहन लीजिए। बृहस्पतिवार के दिन गाय को गुड़ या केला खिलाना है। Brahaspati और केला या चने की दाल, इन पीली वस्तुओं का दान भी कर सकते हैं। जो भारत में रहते हैं, गांव में रहते हैं, उनके लिए जो उपाय संभव है, लेकिन जो यूके में रहते हैं, ऑस्ट्रेलिया में रहते हैं, यूएसए में रहते हैं, उनके लिए उपाय संभव नहीं है। इसलिए आप मंत्र जाप करने वाला सिद्धांत काम में लीजिए। अब इन मंत्रों में से कोई भी एक मंत्र जो आपको इजी लगे, जो आपको बोलने में, उच्चारण करने में इजी है, वो आपको जाप करना चाहिए। बहुत से लोगों का प्रश्न होता है, हम मंत्र जो भी जाप करें, बोल बोल करके जाप करना है या शांति से जाप करना है। तो जब आप कोई शब्द बोलेंगे तो उसका वाइब्रेशन होगा और वो वाइब्रेशन आपको महसूस होगा अपनी बॉडी के अंदर। इसलिए आपको मंत्र बोलना चाहिए, लेकिन इतना धीरे बोलना चाहिए कि आपके कान उस मंत्र को सुन पाए। ऐसा नहीं कि मंत्र जोर जोर से बोल करके आपको आस पड़ोस में बताना है। मंत्र सिर्फ उच्चारण करना है और वो कितना उच्चारण कर सकते हैं यह आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो Brahaspati का एकाक्षरी बीज मंत्र है ओम ब्रह्म बृहस्पतये नमः। Brahaspati का बीज मंत्र है वो ओम ग्राम ग्रीम ग्रौम स गुरुवे नमः। स का मतलब सह है। एक बार फिर वापस बोल देता हूं, ओम ग्राम ग्रीम ग्रौम सह गुरुवे नमः। इस ढंग से मंत्र का जाप करना है। जितना समय मिलता है उतना मंत्र का जाप कीजिए, जितना ज़्यादा करेंगे उतनी राहत मिलेंगी। और जब अपने कल्याण के लिए ही है तो क्यों गिनने का काम करना है। जब ईश्वर आपको बिना गिने ही सब कुछ दे रहा है, तब ऐसी स्थिति में उनका नाम जपने में आप क्यों संख्या का ध्यान रखें। इसलिए जितना आपकी इच्छा करती है, जितना समय मिलता है, उतना मंत्र जाप कीजिए। ये तो था Brahaspati का राशिफल, और ये राशिफल जनरल है, आपके अपने लिए नहीं है। बहुत से लोग कमेंट करते हैं कि आपने जो बतलाया मेरे ऊपर उसका असर नहीं हुआ या उसका उल्टा असर हो गया। तो भाई मैं आपकी कुंडली देख करके नहीं बता रहा हूँ, मैं जनरल चीज़ बता रहा हूँ। आपके ऊपर इसका कैसा असर होगा यह आपकी कुंडली पर डिपेंड करेगा। आपकी कुंडली में Brahaspati कितने डिग्री का है, कौन सी राशि में, कौन से ग्रहों के प्रभाव में है, और आपकी नवांश कुंडली में उसकी स्थिति क्या है, कौन कौन से ग्रह उसको देख करके प्रभावित कर रहे हैं, पीड़ित कर रहे हैं या उसको स्टेबल बना रहे हैं, और कौन सी दशा चल रही है, ये सब कुछ आपकी कुंडली ही बतला सकती है। ऐसी स्थिति में आपको अपने बारे में यदि ज़्यादा जानना है, Brahaspati का राशि पतन आपके ऊपर सिर्फ और सिर्फ आपके ऊपर क्या असर दिखलाने वाला है, यह मैं आपकी कुंडली देखकर ही बता सकता हूं। और इसके लिए आपको एक टाइम स्लॉट बुक करना है, अर्थात अपॉइंटमेंट फिक्स करना है, और उसके बाद में मैं और आप फ़ोन के द्वारा सिर्फ और सिर्फ आपकी कुंडली पर ही बात करेंगे। जो भी आपकी समस्याएं होंगी उन समस्याओं के बारे में डिस्कस करेंगे और जो भी उपाय होंगे वो उपाय मैं आपको बताऊंगा। यदि उपाय जरूरी हुए तो उपाय बतलाऊंगा और यदि उपाय जरूरी नहीं हुए तो कोई आवश्यकता नहीं उपाय करने की। लेकिन उपाय आपको पूरी कुंडली के जो होंगे वो बताऊंगा। सिर्फ और सिर्फ टेम्परेरी उपाय या अभी ये एक महीना ये कर दीजिए उसके बाद में फिर बात करेंगे, वो बात नहीं है। जो उपाय मैं बतलाऊंगा वो आपकी पूरी कुंडली के और आगे आने वाले पाँच दस साल के बाद में हम बात करेंगे कि टोटल हम आने वाले पाँच सात साल या दस साल के बारे में क्या उपाय कर सकते हैं। तो ऐसी स्थिति में आप भी अपनी कुंडली के बारे में विश्लेषण करा सकते हैं, जान सकते हैं, क्योंकि जो व्यक्ति बड़ा काम करना चाहता है, आने वाले समय में झांकना चाहता है, अपने कैरियर का ग्रोथ चाहता है, जिसके पास नौकरी नहीं वो नौकरी चाहेगा, जिसका बिजनेस सही नहीं चल रहा है वो बिजनेस के बारे में बात करेगा। तो जो भी आपका कैरियर है उसके बारे में बात कर सकते हैं, क्योंकि Brahaspati हमारी लाइफ को सबसे ज़्यादा कंट्रोल करते हैं। Brahaspati गृह सुख, संतान सुख, मेंटल स्ट्रेंथ, फाइनेंस, धन और संपत्ति और साथ ही साथ भाग्य, इन सब के बारे में जाना जा सकता है सिर्फ एक Brahaspati के माध्यम से। तो Brahaspati जो राशि परिवर्तन कर रहे हैं, नीच राशि में जा रहे हैं, उसका बहुत सी राशियों पर नेगेटिव इंपैक्ट भी पड़ेगा, तो कुछ राशियों पर पॉजिटिव इंपैक्ट भी पड़ेगा। ऐसी स्थिति में आप अपनी कुंडली के द्वारा जान सकते हैं अपना आने वाला कल। आज इस एपिसोड में बस इतना ही। स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, अपना अपने परिवार का बहुत बहुत ख्याल रखें। आप सभी को मेरा नमस्कार, बहुत बहुत शुभकामनाएं। ईश्वर आपकी रक्षा करे, Brahaspati देव आपकी रक्षा करे। बहुत बहुत धन्यवाद।